आज मेरे किचन में बन रही है Rohu fish tawa fry. Hello friends, जोहार आप सभी को मेरा Treats 26 में आप सभी का स्वागत है। मैं शैलजा और लेकर के आई हूँ फिर से आज एक नई रेसिपी और आज मैं बनाने जा रही हूँ fishfry. और फ्रेंड्स, ये fishfry थोड़ी सी अलग बनने वाली है, बहुत इंटरेस्टिंग बनने वाली है। तो चलिए बिना किसी देर के इसे बनाने की शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने 250 ग्राम के करीब Rohu Fish ली हुई है। आप यहाँ देख सकते हैं, इसे मैंने मार्केट से कटवा लिया था और इसे अच्छी तरह से वॉश कर लिया दो से तीन बार। अब मैं करूँगी इसे मैरिनेट। तो सबसे पहले Marination में डाल रही हूँ मैं एक चम्मच के करीब हल्दी। उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको तीखा पसंद नहीं है फ़िश में फ्रेंड्स तो आप कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। उसके बाद मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच धनिया पाउडर। उसके बाद मैं डाल रही हूँ नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं फ्रेंड्स। और नमक के डालने के बाद आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें ज़ीरा पाउडर। तो ये भुना हुआ ज़ीरा मैंने लिया हुआ है। उसके बाद मैं डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब दही, तो ये सादा दही है। उसके बाद लास्ट में मैं डाल रही हूँ एक चम्मच Fish Masala. तो आप कोई भी ब्रांड का Fish Masala इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रेंड्स। आधा नींबू काट करके इसके रस को डाल रही हूँ, या दो चम्मच आप नींबू के रस को डाल लीजिए। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है और मैरिनेट कर लेना है फ़िश को फ्रेंड्स। और इस Marination को मैं 15 से 20 मिनट के लिए रखने वाली हूँ। यहाँ 15 से 20 मिनट हो चुके हैं। मैंने कढ़ाई गरम करके सरसों तेल डाल दिया इसमें। अब एक एक करके मैं सारे फ़िश के पीसेस को इसमें डाल रही हूँ। और जब आप फ़िश डालें फ्रेंड्स तो आप फ्लेम लो टू मीडियम पे ही रखें और जब तक फ़िश एक तरफ से नहीं पकती है तब तक आप इसे ना पलटें। तो एक तरफ से इसे पकाते हुए मुझे करीब छः से सात मिनट हो चुके हैं, क्योंकि मैंने बड़ी फ़िश का इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स। फ़िश के पीसेस थोड़े बड़े हैं तो टाइम ज़्यादा लगा है मुझे। तो छः से सात मिनट के बाद मैं इसे कलछी से इस तरह से चला के देख रही हूँ। तो अगर फ़िश आसानी से हिलने लगे फ्रेंड्स तो इसका मतलब ये है कि ये एक तरफ से पक चुकी है। तो मैं इसे पलट ले रही हूँ और चम्मच की सहायता से मैं इसे पलट ले रही हूँ, क्योंकि फ़िश के पीसेस बड़े हैं तो हो सकता है वो टूट भी जाए, इसलिए मैं चम्मच की सहायता से इसे पलट ले रही हूँ फ्रेंड्स। तो दो फ़िश के पीसेस को मैंने पलट दिया है, अब तीसरे को भी इसी तरह से पलट लेना है। तो जब भी आप बड़े फ़िश पीसेस का इस्तेमाल करें तो आप ये ट्रिक यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ फ़िश को पकाते हुए लगभग मुझे अब 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। और जैसा मैंने बोला फ्रेंड्स, आपको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है इसे। अगर आप लो फ्लेम पर पकाते हैं तो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग सकता है, लेकिन ये बहुत अच्छी फ़िश बन करके तैयार होगी। तो 10 मिनट मैंने लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे पकाया। अब फ्लेम मैं बिल्कुल लो कर दे रही हूँ और लो फ्लेम में इसे अच्छी तरह से मैं पका लूँगी। और इसे पलटना है फ्रेंड्स दो से तीन बार। ये देखिए, मैंने एक बार पलट के देखा था इसे, तो ये अच्छी तरह से नहीं पकी दूसरी तरफ से, तो इसे और मैं छोड़ दे रही हूँ पकाने के लिए।
तो करीब इसे पकाते हुए मुझे फ्रेंड्स 20 से 25 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह से अब पक चुकी है। अब दोनों तरफ से जैसा मैंने आपको बोला कि दो से तीन बार आपको पलट करके इसे पका लेना है, जब तक कि इसके ऊपर हल्का गोल्डन कलर ना आ जाए, थोड़ी सी क्रिस्प हो जाए फ्रेंड्स, तब ये बिल्कुल तैयार हो जाएगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मसाला बिल्कुल भी कढ़ाई में नहीं चिपका है। सारे मसाले जो हैं मछली में अच्छी तरह से कोट भी हो चुके हैं और अच्छी तरह से मछली हमारी पक भी गई है। तो इसी तरह से आपको लो फ्लेम पर मछली को पका लेना है। शुरुआत में आप फ्लेम थोड़ा सा हाई कर सकते हैं, लेकिन बाद में आप लो पे ही रखें, नहीं तो मछली जलने लगेगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मुझे हो चुके हैं 20 से 25 मिनट। अब मछली जो है बिल्कुल अब तैयार हो चुकी है। यहाँ देख सकते हैं कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है इसमें और मछली बिल्कुल अच्छी तरह से हमारी रेडी हो चुकी है फ्रेंड्स। अब इसे कढ़ाई से निकाल लेते हैं। तो है ना कितनी ज़बरदस्त सी रेसिपी। तो आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कि आपको ये कैसी लगी। अगर अच्छी लगे तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि आगे भी ऐसी यमी और डिलीशियस रेसिपीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। तब तक के लिए bye and thank you for watching.